हेलो दोस्तों, The Ultimate Sports में आप सभी को Abhishek Sarkar का नमस्कार। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों, aakash chopra जो कि फेमस क्रिकेटर है और उससे भी बड़े क्रिकेट एक्सपर्ट है, क्रिकेट के जानकार है, उन्होंने अपने एक यूट्यूब वीडियो में केकेआर का एनालिसिस किया कि Kolkata Knight Riders का कैसा रहा सीज़न और केकेआर को क्या करना चाहिए। अब दोस्तों उन्होंने क्या बोला ये पूरी बात मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। उन्होंने जो बोला वो सुन के आप शौक रह जाएंगे। तो दोस्तों aakash chopra ने क्या रिव्यू दिया और क्या सजेशन दिया केकेआर को, ये जानने के लिए पूरी वीडियो देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों सबसे पहले तो aakash chopra ने कहा कि केकेआर अपना पहला मैच हारने के बाद बहुत ही अच्छा कमबैक किया। बाकी बचे छः मैचों में से चार मैचेस जीते केकेआर ने, यानी कि पहले सात में से चार मैचेस जीते। वैसा ही परफॉर्मेंस केकेआर को अगले पार्ट में भी करना था। अगले सात मैचों में से भी अगर केकेआर चार मैचेस जीत जाती तो उनके सोलह अंक हो जाते और केकेआर क्वालिफाई कर जाती प्लेऑफ्स के लिए। पर दोस्तों ऐसा नहीं हो पाया। पहले सात मैचों के बाद ही केकेआर का कप्तान बदल दिया गया। सात में से चार मैचेस जीतने के बावजूद केकेआर का कप्तान बदल दिया गया। dinesh karthik की जगह eoin morgan जो कि इंग्लैंड के कप्तान है, उनको केकेआर का कप्तान बना दिया गया। पर दोस्तों रिजल्ट अच्छा होने की जगह और ज़्यादा बुरा हो गया, क्योंकि दोस्तों नेक्स्ट सात मैचों में केकेआर सिर्फ तीन जीत पाया और रन रेट के फेर में फंस गया। और दोस्तों इस साल भी लगातार दो साल केकेआर प्लेऑफ्स के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाया। एक इतनी बड़ी फ्रेंचाइजी, दो बार चैंपियन, इतना बड़ा नाम केकेआर, वो अगर लगातार दो तीन साल क्वालिफाई नहीं कर पाए प्लेऑफ के लिए तो ये बहुत बड़ी बात है। केकेआर के लिए सबसे पहला नेगेटिव ये रहा कि केकेआर का बैटिंग ऑर्डर जो था वो सेटल्ड नहीं था। कौन कौन से पोजीशन में खेलेगा, कौन सा खिलाड़ी किसके बाद आएगा, ये एंड तक भी फिक्स नहीं हो पाया। कभी dinesh karthik ऊपर आ रहे हैं, कभी eoin morgan नीचे आ रहे हैं, ओपनर सेटल नहीं हो पा रहे थे। सुनील नारायण कभी ओपनिंग कर रहे हैं, कभी फर्स्ट डाउन आ रहे हैं, कभी चार विकेट के बाद आ रहे हैं। तो केकेआर का जो बैटिंग ऑर्डर था वो सेटल नहीं हो पा रहा था। बॉलिंग भी सेटल नहीं हो पाया। कभी प्रसिद्ध कृष्णा खेल रहे हैं, कभी शिवम मावी खेल रहे हैं, कभी नागरकोटी खेल रहे हैं। कुलदीप यादव को तो उन्होंने खिलाया नहीं, जो कि इंडियन टीम में खेलते हैं, इंडिया के खिलाड़ी है, उनको तो उन्होंने खिलाया नहीं। लॉकी फर्ग्यूसन को हालांकि उन्होंने बहुत देर से मौका दिया, पर आते ही बहुत अच्छी बॉलिंग की लॉकी फर्ग्यूसन ने। पैट कमिंस जिनको कि पंद्रह करोड़ में खरीदा था, वो नहीं चले। और सबसे बड़े डिसअपॉइंटमेंट थे इस साल के केकेआर के लिए andre russell. दोस्तों andre russell ना बॉलिंग ना ही बैटिंग किसी से भी परफॉर्म नहीं कर पाए। ऐसा लगता है कि जब andre russell नहीं चलते तो केकेआर की जो आधी हिम्मत है वो वैसे ही ख़त्म हो जाती है। तो andre russell का ना चलना एक बहुत ही बड़ा पॉइंट है केकेआर के प्लेऑफ में ना पहुंच पाने का, या फिर केकेआर का बुरा परफॉर्मेंस करने का, क्योंकि अगर आप पिछले साल देखें, पिछले से पिछले साल देखें तो andre russell की वजह से ही केकेआर आधे मैच जीतती थी। और दोस्तों इस साल के सबसे बड़े प्लस पॉइंट रहे केकेआर के लिए शुभमन गिल और वरुण चक्रवर्ती। जी हाँ दोस्तों, शुभमन गिल एक बहुत ही मैच्योर क्रिकेटर दिखे इस साल। शुभमन गिल बहुत ही अच्छे टेक्निक लग रहा था उनका, अच्छे फॉर्म में लग रहे थे, हाईएस्ट रन स्कोरर भी रहे वो केकेआर के लिए। और वरुण चक्रवर्ती, उनके तो कहने ही क्या, उन्होंने पहले बॉलर बने इस साल जिन्होंने पाँच विकेट लिया। दोस्तों उनका मिस्ट्री स्पिन, उनका स्पिन इतना मिस्टीरियस था कि खिलाड़ी समझ ही नहीं पाए और इस आईपीएल के बाद उन्हें ऑस्ट्रेलिया टूर के लिए भी सिलेक्ट कर लिया गया था। हाँ, इंजरी के कारण वो ऑस्ट्रेलिया नहीं जा पाए, पर वो फर्स्ट चॉइस थे, उनको सिलेक्ट कर लिया गया था ऑस्ट्रेलिया टूर के लिए। इतनी शानदार गेंदबाजी की थी वरुण चक्रवर्ती ने आईपीएल में। तो दोस्तों aakash chopra के अनुसार केकेआर को 2021 के ऑक्शन में क्या करना चाहिए? तो aakash chopra कहते हैं कि सबको निकाल दो, खाली तीन प्लेयर को रिटेन करना चाहिए। उनके हिसाब से, aakash chopra के हिसाब से तीन प्लेयर है, शुभमन गिल, andre russell और वरुण चक्रवर्ती। शुभमन गिल इसलिए क्योंकि एक नया टैलेंट है, उभरते हुए सितारे हैं, इंडियन टीम में बहुत जल्दी जाने वाले हैं, परमानेंट हिस्सा बन जाएंगे वो इंडियन टीम के। और दोस्तों बहुत ही मैच्योर क्रिकेटर लगते हैं वो, विराट कोहली और रोहित शर्मा जैसे ही क्रिकेटर लगते हैं, उनकी तरह ही कैपेबिलिटी है उनके शॉट्स मारने की, टेक्निक बहुत शानदार है और बहुत ही अच्छे सेटल्ड क्रिकेटर है शुभमन गिल। दोस्तों शुभमन गिल को aakash chopra कहते हैं कि उनको कैप्टन भी बनाना चाहिए, उनको कैप्टन बनाने के बारे में भी सोचना चाहिए, क्योंकि जो क्रिकेट का ज्ञान है वो शुभमन गिल का काफ़ी अच्छा है। दूसरा खिलाड़ी जो रिटेन करना चाहिए केकेआर को वो है andre russell, क्योंकि अगर andre russell को केकेआर ने छोड़ दिया तो जितनी भी आईपीएल टीम्स है सब झपट पड़ेंगी andre russell के ऊपर और इतना रेट बढ़ जाएगा कि केकेआर शायद उसके बाद ना खरीद पाए andre russell को, तो उनको तो बिल्कुल ही छोड़ना नहीं चाहिए। तीसरे है वरुण चक्रवर्ती, वो अभी भी मिस्ट्री स्पिनर है, सुनील नारायण नहीं चल पा रहे हैं, उनका मिस्ट्री ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया है उनका बॉलिंग एक्शन चेंज होने के बाद। तो केकेआर को सुनील नारायण जैसा ही एक बॉलर चाहिए अपनी टीम में, एक स्पिनर चाहिए, तो वरुण चक्रवर्ती से बेहतर विकल्प नहीं हो सकता। अगर वरुण चक्रवर्ती को छोड़ दिया तो बाकी टीमें झपट पड़ेगी उनके ऊपर। अगर दोस्तों केकेआर कैप्टनसी के पर्सपेक्टिव से सोचती है और eoin morgan को रिटेन करती है तो वो शायद सही फैसला नहीं होगा, क्योंकि वो कोई इंडियन ऐसा बड़ा खिलाड़ी बारह पंद्रह करोड़ में खरीद सकती है। eoin morgan को बारह पंद्रह करोड़ देके कैप्टनसी देना कोई एक मतलब सही फैसला नज़र नहीं आ रहा है। eoin morgan को वो लोग फिर से मार्केट में उतार के बहुत ही कम रेट में खरीद सकती है वापस केकेआर। तो दोस्तों इन सब बातों पे आपका क्या विचार है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखें और ऐसे वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। जय हिंद दोस्तों।